आपका स्वागत है the science hub में। आप लोग देख रहे हैं special science series based on NCERT. ये इंपॉर्टेंट है supertet, टेट किसी भी स्टेट का, PGT, TGT, railwaygroupd, NTPC mains या cbt2 के लिए जितने भी एग्जाम्स होते हैं जिसमें साइंस आती, ये सीरीज बहुत इंपॉर्टेंट है। अब तक 33 सीरीज कंप्लीट हो चुकी हैं। आइए अब स्टार्ट करते हैं 34 सीरीज क्वेश्चन नंबर 851 से। कवक द्वारा पैदा किए जाने वाला सामान्य पादप रोग कौन सा है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर, गेहूँ का बबरू किट। ये किसके द्वारा उत्पन्न रोग होता है? ये कवक के द्वारा होता है। कवक को इंग्लिश में क्या कहते हैं? एल्गी कहते हैं। एल्गी कहते हैं या फंगस कहते हैं? फंगाई इसको कहते हैं, फंगी भी कहते हैं, फंगस भी एल्गी, इसको कवक को कहते हैं। एल्गी को हिंदी में शैवाल कहते हैं। शैवालों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, बट कवक में क्या होता है? ऐसा कोई भी प्रोसेस नहीं होता है। तो 851 नंबर क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा। गेहूँ का बबरू किट कवक द्वारा पैदा किए जाने वाला सामान्य रोग है। अब देखेंगे हम लोग डिस्क्रिप्शन। नींबू का कैंकर रोग क्या है? कैंकर रोग इसको इंग्लिश में सिट्रस कैंकर कहते हैं। यह जीवाणु के माध्यम से होता है। जीवाणु को इंग्लिश में बैक्टीरिया कहते हैं। तंबाकू का मोजेक रोग जिसको टीएमवी कहते हैं, टोबैको मोजेक वायरस, यह भी जीवाणु के माध्यम से होता है। जीवाणु को इंग्लिश में बैक्टीरिया कहते हैं। अब देखें क्वेश्चन नंबर 852, कैलस निर्माण के लिए सर्वाधिक शक्तिमान ऑक्सिन है। इसका आंसर हो जाएगा B number two comma four D. क्या है? टू कॉमा फोर डी। अब टू फोर डी का मतलब क्या होता है वो आप लोग समझे। Dichlorophenoxy acetic acid, dichlorophenoxy acetic acid होता है। टू फोर डी कैलस निर्माण के लिए सर्वाधिक शक्तिमान ऑक्सिन है। ऑक्सिन क्या होता है? यह एक पौधों का क्या होता है? हार्मोन्स होता है जो पौधे की वृद्धि में सहायक होता है। देखिए ये वीडीसाइड नासी है। अब हम आपको बता दें वीडीसाइड या खरपतवार होता क्या है। जब आप फसल उगाते हैं उसके साथ ऐसे कुछ हरे पेड़ पौधे उगाते हैं जो क्या करते हैं, फसल को नुकसान पहुंचाते। कैसे? जो भी हम रसायन डालें या जैविक खाद डालें उनका उपभोग फसल से ज़्यादा वो जो यूँ ही निकल आते हैं खेतों में पौधे, वो उसका उपयोग करते हैं। जो फसलों के साथ एक्स्ट्रा या अधिक पौधे उगाएं उनको हम खरपतवार कहते हैं। ये खरपतवार डायरेक्ट और इनडायरेक्ट वे से फसलों को सिर्फ नुकसान पहुंचाती है। उनकी वृद्धि में, उनके उत्पादन क्षमता में सभी को यह खरपतवार क्या करते हैं, विरोध उत्पन्न करते हैं। वैसे रासायनिक पदार्थ जो खरपतवार को नष्ट कर देते हैं, खरपतवारनाशी वीडीसाइड कहते हैं। वीडीसाइड का मतलब क्या है? जो खरपतवार को नष्ट करते हैं उनको ही वीडीसाइड इंग्लिश में कहा जाता है। अब देखें क्वेश्चन नंबर आठ सौ तिरपन, दृष्टि की यथार्थता किसका काम है? इसका आंसर डी नंबर करेक्ट हो जाएगा, शंकु कोशिकाएं। शंकु कोशिकाओं का काम दृष्टि की यथार्थता है। शंकु कोशिकाएं क्या करती हैं? जिससे हम देख पाते हैं उनका रोल क्या होता है। ये शंकु कोशिकाएं क्या करती हैं? ये हमारी आंखों की नज़र को सही करती हैं, अर्थात देखने में यह सहायक होती हैं। कौन? शंकु कोशिकाएं। इनको इंग्लिश में सिलेंड्रिकल सेल्स भी कहते हैं। मनुष्य आंख में रेटिना पर येलो स्पॉट पाया जाता है, जिसमें कोन सेल्स, कोन सेल्स को शंकु कोशिकाएं भी कहते हैं, सिलेंडर कोशिकाएं भी इसको कहते हैं। शंकु कोशिकाएं पाई जाती हैं। इसमें आइडोस्पिन नामक पिगमेंट होता है जो तीव्र प्रकाश में देखने के लिए उत्तरदायी होता है। कोन सेल्स में रंग पहचानने की शक्ति होती है, अर्थात जितने भी रंगों में भेद कर पाते हैं वह कोन सेल्स की वजह से ही कर पाते हैं। इसकी कमी से हमें कौन सा रोग होता है? कलर ब्लाइंडनेस हो जाता है। कलर ब्लाइंडनेस का मतलब होता है वर्ण अंधता। रंगों में विभेद ना कर पाने को ही वर्ण अंधता और इंग्लिश में इसे कलर ब्लाइंडनेस कहते हैं। यह विटामिन ए की कमी से भी रोग होता है। किस विटामिन ए की कमी से? और विटामिन ए का जो साइंटिफिक नाम होता है, नाम है वह रेटिनॉल है। विटामिन ए का मुख्य स्रोत स्पेशली गाजर है। इसके अलावा जितने भी पीले प्रकार के फल होते हैं वे सारे के सारे विटामिन ए के मुख्य स्रोत होते हैं। तो उम्मीद है ये चीज़ आप समझ पाएंगे। अब समझिए, रॉड सेल छड़ जैसा होता है, इसमें रोडोप्सिन नामक पिगमेंट पाया जाता है। यह मंद प्रकाश में देखने के लिए उत्तरदायी होता है। इसकी कमी से रतौंधी नामक रोग होता है। किसकी कमी से? इसकी कमी से। रॉड सेल क्या होता है कि ये अंधेरे में भी देखने में सहायक होता है। कलर ब्लाइंडनेस और ये दोनों ही विटामिन ए की कमी से ही होने वाले रोग हैं। उल्लू में केवल रॉड सेल पाया जाता है, जिसके कारण इसे रात में दिखाई देता है। अब आप लोग समझ गए होंगे कि उल्लू में कोई दैवी शक्ति नहीं होती है, सिर्फ यह एक साइंटिफिक रीजन होती है, उसकी बॉडी की एक संरचना होती है, उसके आंखों की संरचना होती है जिसमें सिर्फ रॉड सेल पाया जाता और रॉड सेल से ही रात में देखने की जो क्षमता है उसकी अधिक आम लोगों से होती है। आम लोगों से इन द सेंस ऑफ सभी जंतुओं की हम बात यहाँ पर कर रहे हैं।
अब देखें क्वेश्चन नंबर आठ सौ चौवन, किसी मिश्रण में स्टार्च की मौजूदगी का पता लगाया जा सकता है। इसका आंसर हो जाए बी नंबर आयोडीन द्वारा। आयोडीन द्वारा किसी मिश्रण के स्टार्च की मौजूदगी का पता लगाया, पता लगा सकते हैं। आयोडीन क्या है? यह एक ऐसा तत्व होता है जिससे हम ये पता कर लेते हैं कि इस पदार्थ में स्टार्च है कि नहीं। स्टार्च को ही शुगर भी कहते हैं, कार्बोहाइड्रेट भी स्टार्च का ही एक समरूप नाम है। अब देखें क्वेश्चन नंबर आठ सौ पचपन। आठ सौ पचपन को देखेंगे हम लोग। हरे और स्वच्छ उत्पादन का लक्ष्य है। हरे और स्वच्छ उत्पादन का लक्ष्य क्या है? तो इसका आंसर बी नंबर है अपशिष्ट न्यूनतीकरण, न्यूनतमीकरण। देखिए, जो हरे और स्वच्छ उत्पादन का लक्ष्य एक ही होता है, जो विभिन्न प्रकार के अपशिष्ट पदार्थ निकलते हैं, जो विभिन्न प्रकार की समस्याएँ वातावरण में उत्पन्न करते हैं, जैसे प्रदूषण। प्रदूषण भी छः से सात प्रकार का होता है। तो इन सब चीज़ों को कम करने के लिए हरे और स्वच्छ उत्पादन का लक्ष्य रखना चाहिए। इसीलिए कहा जाता है कि अपने बर्थडे पर एक हरा पेड़ पौधा, हरा पौधा जरूर लगाएं। और पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? ये पाँच जून को मनाया जाता है। आइए दोस्तों, तो इसका आंसर बी नंबर सही है। अब देखेंगे आठ सौ छप्पन नंबर, गोल्जी काय उत्पन्न हुए हैं। क्या है? गोल्जी काय उत्पन्न हुए हैं। इसका आंसर हो जाएगा डी नंबर करेक्ट, अंतर्द्रवी रेटिकुलम से। किससे? अंतर्द्रवी रेटिकुलम से। इसको एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी कहते हैं। गोल्जी जो काम होता है, इसका आंसर डी नंबर करेक्ट है। जो गोल्जी काय है या गोल्जी काम या गोल्जी का शरीर अंतर्द्रवीय जालिका से ही उत्पन्न होता है, इसी से इसका जन्म होता है। गोल्जी बॉडी से लाइसोसोम का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? अगर आपसे पूछा जाए लाइसोसोम का निर्माण किससे होता है, ये गोल्जी बॉडी से ही इसका निर्माण होता है। अब देखें क्वेश्चन नंबर आठ सौ सत्तावन, कोर्टिसोन एक औषधि है जो बनाई जाती है, किससे बनाई जाती है? डी नंबर इसका आंसर करेक्ट है, लिपिड से। लिपिड अर्थात फैट से ही कोर्टिसोन नामक औषधि का निर्माण किया जाता है। अब हम लोग क्वेश्चन देखेंगे आठ सौ अट्ठावन, सामान्यतः किसी विनिर्दिष्ट जैविक तंत्र का घटक न माने जाने वाले किसी विदेशी यौगिक को क्या कहा जाता है? इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर, जीनोबायोटिक्स। क्या कहते हैं? जीनोबायोटिक्स कहते हैं। सामान्यतः किसी विनिर्दिष्ट जैविक तंत्र का घटक न माने जाने वाले किसी विदेशी यौगिक को जीनोबायोटिक्स कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर आठ सौ उनसठ, प्राकृतिक रोग में दो प्रावस्थाएँ होती हैं, यथा कौन कौन सी होती प्राकृतिक रोग में? इसका आंसर ए नंबर करेक्ट होगा, पूर्व रोग जनन और रोग जनन। कौन कौन सा? पूर्व रोग जनन और रोग जनन। इसका आंसर ए नंबर करेक्ट सही है। यह क्या है? प्राकृतिक रोग में दो प्रावस्थाएँ, पूर्व रोग जनन जिसको जेनेटिक डिजीज और रोग जनन भी कहते हैं। अब देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर आठ सौ साठ, ए सी टी एच हार्मोन स्रावित होता है, तो ये कहाँ से स्रावित होता है? इसका आंसर सी नंबर करेक्ट हो जाएगा, पीयूष ग्रंथि से। किससे? पीयूष ग्रंथि से। अब आप लोग ए सी टी एच का फुल फॉर्म समझें, एड्रीनो कॉर्टिकोट्रॉफिक हार्मोन। क्या बोलते हैं? एड्रीनो, सी फॉर कॉर्टिको और T for trophic, H for hormone. यह पिट्यूटरी ग्लैंड जिसको मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं, यह स्रावित होती है। और सबसे छोटी ग्रंथि क्या होती है? यही पीयूष ग्रंथि होती है। यह हार्मोन एड्रीनल कॉर्टेक्स को हार्मोन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करता है। तो किससे रिलीज होता है? पीयूष ग्रंथि, जिसको हम लोग मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं। अब देखें हम लोग क्वेश्चन नंबर आठ सौ इकसठ, अमाशय ग्रंथियों की पेप्सिन स्रावी कोशिकाएँ हैं। इसका आंसर सी नंबर करेक्ट हो जाएगा, मुख्य कोशिकाएँ। अमाशय ग्रंथियों की मुख्य कोशिकाएँ पेप्सिन स्रावी कोशिकाएँ होती हैं। अब देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर आठ सौ बासठ, निम्न में से वर्णक प्रोटीन जिसको इंग्लिश में क्रोमोप्रोटीन कहते हैं कौन सा है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी नंबर, हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन वर्णक प्रोटीन क्रोमोटिन का एक उदाहरण। अब आप समझ लो हीमोग्लोबिन की वजह, इसकी विशेषता क्या। हीमोग्लोबिन की वजह से जंतुओं का रक्त लाल होता है। क्या होता है? लाल। और रक्त के कंपोनेंट क्या क्या होते हैं? आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लाज्मा। क्या होता है? ये तीन चीजें होती है। कभी-कभी प्लेटलेट्स भी इसमें इंक्लूड करते हैं। आरबीसी मतलब रेड ब्लड कार्पसल्स, या रेड होती, इसका निर्माण अस्थि मज्जा में होता है, इसका जीवन काल 120 दिन का होता है। डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड कार्पसल्स या कार्पसल्स की जगह आप सेल्स भी बोल सकते हैं। अब देखें क्वेश्चन नंबर आठ सौ तिरसठ, चालनी पट्टिका एक भाग है। चालनी पट्टिका जो एक भाग है वह किसका भाग है? इसका आंसर डी नंबर सही हो जाएगा, पोषवाह फ्लोएम का। चालनी पट्टिका किसका एक भाग है? पोषवाह अर्थात फ्लोएम का। तो फ्लोएम का कार्य क्या होता है? जब किसी हरे पेड़ पौधे में भोजन बन जाता है, उस भोजन को, उस फूड को, उस फूड मटेरियल को उस पेड़ की विभिन्न शाखाओं तक पहुंचाने का कार्य यह फ्लोएम करता है।
जाइलम क्या कार्य करता है? जाइलम जल और खनिज लवणों का अवशोषण करके पेड़ पौधों के विभिन्न की शाखाओं तक पहुंचाने का कार्य करता है। तो इसका आंसर क्या है? डी नंबर करेक्ट हो जाएगा। अब देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर आठ सौ चौंसठ। जल संवर्धन विधियों से पादप उगाने की प्रणाली को क्या कहते हैं? तो इसका आंसर सी नंबर करेक्ट हो जाएगा, जल संवर्धन। जब हम जल से पेड़ पौधों को उगा रहे हैं तो क्या बोलेंगे? जल। जल में ही उनका पालन पोषण हो रहा, मिट्टी की जरूरत है नहीं, तो इनको जल संवर्धन ही कहेंगे। जल संवर्धन विधियों से पादप उगाने की प्रणाली को जल संवर्धन कहते हैं। इसका आंसर करेक्ट सी हो जाएगा। अब देखेंगे हम लोग आठ सौ पैंसठ, पेयजल में एंटअमीबा हिस्टोलिटिका का होना एक संकेत है। एंटअमीबा हिस्टोलिटिका, मैं इसके पहले बता दूं, जो अमीबा होता उसकी कोई भी आकृति निश्चित नहीं होती, यह विभिन्न प्रकार की बीमारी ही उत्पन्न करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए नंबर, बैक्टीरियाई प्रादुर्भाव। एंटअमीबा हिस्टोलिटिका का होना पेयजल में बैक्टीरियाई प्रादुर्भाव का संकेत है। और दोस्तों बता दें, जो डिसेंट्री पेचिस बोलते हैं, जिसमें लिफ्टिंग आने लगती पतली, वो एंटअमीबा हिस्टोलिटिका की वजह से ही डिसेंट्री या पेचिस रोग होता है। और किसके कारण हो जाता है? जब प्रदूषित पानी पिया जाता है। अब देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर आठ सौ छाछठ, लाल चने में कौन सा एंजाइम मिलता है? तो कौन सा मिलता है? जाइमेस। इसका आंसर बी नंबर करेक्ट है। वैसे चने देखे जाए और चने, वह प्रोटीन के मुख्य स्रोत होते हैं। प्रोटीन शरीर की मरम्मत के लिए बहुत जरूरी होता है। फैट क्या होता है? वसा, ये संचित भोज्य पदार्थ के रूप में कार्य करता है। कार्बोहाइड्रेट डायरेक्ट ऊर्जा देने का कार्य करता है। अब देखें क्वेश्चन नंबर आठ सौ सड़सठ, मानव शरीर में सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? इसका आंसर डी नंबर करेक्ट हो जाएगा, तंत्रिका कोशिका। इसको क्या कहते हैं? नर्वस सिस्टम या नर्व सेल इसको भी कहा जाता है। ये शरीर की सबसे लंबी तो क्या होती है? कोशिका होती है। कौन सी? तंत्रिका कोशिका। अब देखें क्वेश्चन नंबर हम लोग आठ सौ अड़सठ, पौधे के किस भाग को केसर के रूप में इस्तेमाल किया जाता है? फिर से इस क्वेश्चन को देखें आठ सौ अड़सठ को, पौधे के किस भाग को केसर के रूप में इस्तेमाल या प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा, वर्तिका तथा वर्तिकाग्र। पौधे की वर्तिका तथा वर्तिकाग्र से केसर के रूप में इस्तेमाल होता है। क्वेश्चन नंबर देखेंगे आठ सौ उनहत्तर, ग्रेव का रोग किस कारण से होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी नंबर, थायराइड की अति सक्रियता के कारण। थायराइड की अति अति सक्रियता के कारण कौन सा रोग होता है? ग्रेव रोग हो जाता है। अब देखो क्वेश्चन नंबर आठ सौ सत्तर, निम्न में किसको हृदय का प्रारंभिक पेसमेकर कहा जाता है? इसका आंसर हो जाएगा A number S A node. कौन सा नोड? एस ए नोड जो होता है उसे प्रारंभिक पेसमेकर कहा जाता है हार्ट का। क्वेश्चन देखेंगे आठ सौ इकहत्तर, जंतु परागण का आशय क्या है? इसका आंसर डी नंबर करेक्ट हो जाएगा, जतुक द्वारा परागण। जंतुओं द्वारा परागण को जंतु परागण या जतुक परागण भी कहते हैं। तो यह कैसे होता है? जैसे जंतु एक जगह चरते हैं, घूमते हैं, फिरते हैं, तो उनकी बॉडी में कुछ कुछ बीज क्या होते हैं, चिपक जाते हैं। फिर जहाँ वो लेटते हैं, बैठते हैं, वहाँ वो बीज गिर जाते हैं। तो उस बीज के जो प्रजाति के पेड़ पौधे वहाँ उगने प्रारंभ हो जाते हैं। यही जंतुओं के द्वारा जंतु देखो चलने से भी करते हैं, खाने से भी करते हैं। तो जंतु जो विभिन्न तरीके से परागण की क्रिया करते हैं, परागण में सहायता करते हैं, इसी को जंतु परागण कहते हैं। इसको इंग्लिश में एनिमल पॉलिनेशन कहते हैं, एनिमल पॉलिनेशन कहते हैं। अब देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर आठ सौ बहत्तर, सक्रिय आपंक उपचार को क्या कहते हैं? इसका आंसर हो जाएगा सी नंबर, जैविक उपचार। जैविक उपचार को संक्रिय आपंक उपचार कहा जाता है। जैविक उपचार ऐसे उपचार होते हैं जो स्पेशली जड़ी बूटी से रिलेटेड हो, क्या हो, इन्हीं सब चीज़ों से बने हो, किसी प्रकार का उनका कोई साइड इफेक्ट ना हो, ना ही उनसे किसी भी प्रकार का कोई प्रदूषण होता हो। अब देखेंगे हम लोग क्वेश्चन नंबर आठ सौ तिहत्तर, पुष्पहीन पादपों को क्या कहा जाता है? जिनमें पुष्प नहीं खिलते उन पादपों को क्या कहते हैं, उन पेड़ पौधों को क्या कहा जाता है? इसका सी नंबर आंसर करेक्ट है, क्रिप्टोगैम। क्रिप्टोगैम पुष्पहीन पादपों को कहा जाता है। प्लांट ग्रुप को दो भागों में बांटा गया है। प्लांट ग्रुप मतलब पादप समूह को कितने वर्गों में बांटा गया? दो वर्गों में बांटा गया। एक क्रिप्टोगैम्स होते हैं, अपुष्पी पौधे। कैसे? क्रिप्टोगैम्स में वो सारे पेड़ पौधे आते हैं जिनमें किसी भी प्रकार का कोई भी फूल नहीं खिलता है। और पूछा जाए फेनरोगैम्स, जो फेनरोगैम्स होते हैं वो पुष्पी पौधे होते हैं जिसमें फूल खिलते हैं, वो सारे के सारे पेड़ पौधे फेनरोगैम्स के अंतर्गत या पुष्पी पौधे के अंतर्गत आते हैं। अब हम लोग क्रिप्टोगैम्स अपुष्पी पौधे देंगे, इसके तीन पार्ट्स होते हैं, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा। क्रिप्टोगैम्स के कितने बेटे हो गए? तीन बेटे हो गए। पहला बेटा थैलोफाइटा, दूसरा ब्रायोफाइटा, तीसरा टेरिडोफाइटा। अब आप समझ लें क्रिप्टोगैम्स और प्लस इसके तीन बेटे में किसी में भी किसी भी प्रकार का कोई भी फूल नहीं खिलता है।
फेनरोगैम्स जिसको हम पुष्पी पौधे कहते हैं, इसके दो, दो बेटे हैं, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म। जिम्नोस्पर्म हो चाहे एंजियोस्पर्म हो, इनमें फूल खिलते हैं। फेनरोगैम्स में भी फूल खिलेगा, जिम्नोस्पर्म में भी फूल खिलेगा और एंजियोस्पर्म में भी फूल खिलेगा। लेकिन इधर जो हमने क्रिप्टोगैम्स के तीन बेटे बताए थे, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, इनमें किसी भी प्रकार का कोई फूल नहीं खिलता है। अब थैलोफाइटा के देख लो, इसी में एल्गी, फंजाई, बैक्टीरिया और वायरस आते। क्या क्या आते? एल्गी, फंजाई, बैक्टीरिया, वायरस। अब इन चार को जो मैंने नाम बताए हैं, एल्गी, फंजाई, बैक्टीरिया, वायरस, क्या इनके पुष्प कभी आपने देखे? नहीं दोस्तों, इनमें किसी भी प्रकार का कोई भी पुष्पक्रम या फूल नहीं खिलता है। अब देखें क्वेश्चन नंबर आठ सौ चौहत्तर, स्पंज क्या है? स्पंज क्या है? तो स्पंज जो उदाहरण है वह एक कवक का अर्थात एक फंजाई का या फंगी का उदाहरण है। कवक को इंग्लिश में फंगाई या फंजाई कहते हैं और शैवाल को इंग्लिश में क्या कहते हैं? उसको एल्गी कहा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा दोस्तों। अब देखें क्वेश्चन नंबर आठ सौ पचहत्तर, रेंगने और विसर्पण करने वाले कशेरुकी जंतुओं के प्रकार को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा रेप्टिलिया। रेप्टिलिया के अंतर्गत रेंगने और विसर्पण करने वाले कशेरुकी जंतुओं को रखा जाता है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप रेप्टिलिया समझे, ऐसे जंतु जो रेंग कर जमीन पर चलते हों, सारे के सारे रेप्टिलिया के अंतर्गत आते हैं। दूसरा आप कशेरुकी समझ लें, कशेरुकी वो जंतु होते हैं जिनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है। कशेरुकी जंतु वो होते हैं जिनमें रीढ़ की हड्डी पाई जाती है। कशेरुकी को इंग्लिश में कॉर्डेटा कहते हैं और जिनमें रीढ़ की हड्डी नहीं पाई जाती है वो अकशेरुकी जंतु की कैटेगरी में आते हैं। इंग्लिश में उनको नॉन कॉर्डेटा कहते हैं। उभयचर क्या होते हैं? ऐसे जीव जो जल और स्थल दोनों पर निवास करते हों उन्हें उभयचर और इंग्लिश में इसे एम्फीबियंस कहते हैं। स्तनधारी क्या होते हैं? जो बच्चों को जन्म देते हैं और बच्चों को दूध पिलाते हैं उन्हें स्तनधारी कहा जाता है। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। उम्मीद है ये सीरीज आपको बेहद पसंद आई होगी। इसी तरीके की ज़बरदस्त सीरीज आपको कंटिन्यू मिलती रहेगी। बस आपको करना वीडियो इस क्लास को अधिक से अधिक लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब। दोस्तों जय हिंद, जय भारत।